हेलो एवरीवन, मैं हूँ Meera patel और आप देख रहे हैं Meera Patel's flavour and taste. तो आज हम बनाएंगे vrat के लिए aloo lachha balls। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनता है ये। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वॉच कीजिएगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने मीडियम साइज़ के बड़े आलू ले लिए थे, इनको मैंने अच्छे से धो लिया था, मतलब छील करके धो लिया था और काफ़ी अच्छे से इसको वॉश कर लिया है मैंने। तो अभी हम इस एक बाउल ले लेंगे और बाउल में हम इनके लच्छे निकालेंगे, यानी कि इसको कद्दूकस करेंगे। तो कद्दूकस हमें बड़ा वाला ही लेना है। तो जैसे मैंने बड़ा वाला लिया है वैसे लेना, अगर आपके पास इससे भी बड़ा है कद्दूकस हो, होता है जिसमें, वो भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे क्रिस्पी और लच्छेदार हमारे बॉल्स बनेंगे। तो इसको हम आराम आराम से कद्दूकस कर लेंगे। तो देखिए आलू को एकदम लंबा रख के कद्दूकस करना है ताकि हमारे लच्छे जो है ना लंबे लंबे निकले। तो देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ। तो बॉल्स के लिए हमें ऐसे ही लच्छे चाहिए, जैसे हम नमकीन के लिए निकालते हैं ना वैसे ही चाहिए। तो मैं ऐसे करके सभी निकालूंगी और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी, क्योंकि जो आलू के लच्छे हैं ना काफ़ी देर हम ऐसे ही रखेंगे तो ये थोड़े काले पड़ जाते हैं। तो हम पानी के अंदर इसको लच्छों को निकालेंगे तो ये इससे काले नहीं पड़ेंगे। तो मैंने सभी लच्छों को अच्छे से निकाल लिया आलू के, और देखिए कितने अच्छे से निकल गए। इसमें कितना सारे स्टार्च है। तो हम तीन चार बार कम से कम तीन चार बार इसको पानी से, साफ पानी से धो लेंगे और इसका जितना भी स्टार्च है वो निकाल लेंगे। तो देखिए मैंने अच्छे से इसको तीन चार बार पानी से धो लिया था, काफ़ी अच्छे से इसका स्टार्च निकाल लिया है। हाथ से भी इसको, हाथ की हेल्प से इसको निचोड़ लिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। तो हमें इसको कोई सुखाना नहीं है, किसी कपड़े से पोंछना नहीं है, तो हम इसको साथ के साथ तैयार करेंगे। तो इसमें डाल दूंगी मैं ढाई चम्मच singade का आटा। आप इसकी जगह अरारोट या राजगिरी का आटा या फिर कुट्टू का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी फास्ट में खाया जाता है। तो इसमें डाल दिए मैंने बारीक कटी हुई हरी मिर्च तीन चार, और करी पत्ते लिए थे मैंने तीन चार, वो भी बारीक कट करके डाल रही हूँ। और हरा धनिया डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा टेस्ट के लिए। तो आप फास्ट में जो जो खाते हैं वही डालिएगा। तो मैं इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा डाल रही हूँ और एक चौथाई चम्मच मैं इसमें डालूंगी काली मिर्च का पाउडर, और डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक। तो हम चटनी भी पीसेंगे फ्रेंड्स, तो नमक देखकर ही डालिएगा, क्योंकि चटनी में नमक और इसमें नमक दोनों में नमक हो जाएगा, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। तो मैं इसको मिक्स कर लूँगी अच्छे से। तो हमें इसको अच्छे से मैश मैश नहीं करना है, दबाना नहीं है, मीजना नहीं है। हल्के हाथों से हमें आटे को और सभी चीज़ों को मिक्स करना है लच्छों में। तो हम इसको अभी दस मिनट के लिए रेस्ट पे रेस्ट देंगे, इसलिए हम इसको ऐसे ही मिक्स कर रहे हैं, दबा नहीं रहे हैं। तो देखिए मैं मिक्स कर लिया है मैंने, आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर आप फास्ट के लिए नहीं बना रहे हैं तो इसमें मैदा और अरारोट या कोई भी चावल का आटा मिक्स कर सकते हैं क्रंचनेस लाने के लिए। तो चलिए इसको रेस्ट पे रखेंगे दस मिनट के लिए और हम चटपटी सी चटनी पीस लेते हैं। तो मैंने इसमें एक कप हरा धनिया डाला है डंडियों के साथ, और इसमें डालूंगी तीन चार हरी मिर्च चटपटे टेस्ट के लिए।
और मैंने कच्चे आम को छोटे छोटे टुकड़ों में थोड़ा सा कट कर लिया था। इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है तो कच्चे आम की चटनी बहुत टेस्टी लगती है। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा और दो चम्मच भर के मैं डाल रही हूँ इसमें दही। तो ये खट्टा वाला दही नहीं है, इसलिए मैंने कच्चे आम का यूज़ किया है। और ये कच्ची मूँगफली डाल रही हूँ मैं। तो रोस्टेड मूँगफली भी डाल सकते हैं आप। तो मैं थोड़ी सी मूँगफली डाल रही हूँ ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। तो ये बहुत ही चटपटी और टेस्टी चटनी बनने वाली है। तो इसमें डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, सेंधा नमक और डालेंगे आधा इंच अदरक का टुकड़ा। तो इसको पानी डाल करके हम दरदरा सा पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही खट्टी और तीखी चटनी बनने वाली है हमारी ये। बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए, चटनी हमने पीस ली है तो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए कितना अच्छा कलर आया है, क्योंकि हमने इसमें दही को डाला है तो दही से बहुत ही अच्छा कलर आता है चटनी में और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये आम की वजह से बहुत ही खट्टी और तीखी चटनी बनी है। तो चलिए साइड में इसको रख देते हैं और अभी हम ये देख लेते हैं। देखिए आलू ने काफ़ी सारा अपना जूस छोड़ दिया है, मतलब कि पानी छोड़ दिया है। देखिए इसमें से पानी निकल रहा है। तो बस हमें दस मिनट के लिए हमने इसीलिए इसको रेस्ट पे रखा था। तो अभी हम इसको मिक्स करके इसके बॉल्स बनाएंगे। और जो ये जूस है ना, जो भी बचेगा तो आप उसको आटे में, आटा गूंदने में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर घर में किसी ने फास्ट नहीं रखा है तो इस जूस को आप आटे में मिक्स कर लीजिए, वेस्ट नहीं जाएगा, क्योंकि इसमें हमने फास्ट का जो आटा है वो मिलाया है। तो देखिए इसके गोल गोल बॉल्स बना लेंगे और कितने अच्छे से बॉल्स बन जाते हैं। तो अरारोट वगैरह कुछ भी मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, ना मैदा ना चावल का आटा। अगर आप फास्ट में ऐसे बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे ये। तो सभी बॉल्स को मैं ऐसे ही करके रेडी कर लूँगी। तो देखिए मैंने सभी बॉल्स ऐसे रेडी कर लिए हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं और बच्चों ने घर में फास्ट रखा है तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे उनको ये खाने में। तो मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी थी और तेल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया था। और बॉल्स को हम ऐसे डाल देंगे इसमें आराम आराम से। और गैस की फ्लेम को हम मीडियम टू लो के बीच में कर लेंगे। पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है, उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में रखना है ताकि हमारे बॉल्स जले नहीं ऊपर से, एकदम क्रिस्पी बने। तो फ्रेंड्स, इसको मैं सजेस्ट करूँगी कि आप डीप फ्राई ही करें। अगर आप शैलो फ्राई करते हैं तो ये अंदर से पकेंगे नहीं, सिकेंगे नहीं, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो आप डीप फ्राई करेंगे तभी अच्छे से अंदर तक फ्राई होंगे और बहुत ही क्रिस्प बनते हैं। तो आप इसको बेझिझक बिना टेंशन के डालिए, बिल्कुल भी तेल में जाने के बाद ये फटने नहीं वाले हैं, बहुत अच्छे से क्रिस्प बनेंगे। तो मैं भी ट्राई कर रही थी, मैं भी बहुत डर रही थी कि ये कहीं तेल में जाकर फटे नहीं, क्योंकि मैंने अरारोट और मैदा और चावल के आटे में तो ट्राई किया है, बट ऐसे मैंने singade वाले आटे में या वैसे kuttu ke ate में कभी ट्राई नहीं किया है, क्योंकि बॉल्स कैसी है ना, कभी-कभी जाकर तेल में फट जाती है। तो मेरे तो बहुत ही खुश हुई बनाकर, बहुत ही अच्छे बने ये। तो मैंने ऐसे ही इनको फ्राई किया और अलट पलट के हम इसको गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ही क्रिस्पी बने थे, बहुत ही टेस्टी बने थे। तो ऐसे ही देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और कितने अच्छे इसमें जो लच्छे हैं ना वो भी दिखाई दे रहे हैं। तो आप फास्ट में ऐसे ट्राई कर सकते हैं बिना किसी तामझाम के। तो देखिए ये भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे।
तो आराम आराम से इसको लो फ्लेम पे सेकिए, एकदम गोल्डन कलर आने तक। तो आप इसको क्रिस्प करना चाहते हैं और ज़्यादा तो और भी क्रिस्प कर सकते हैं। और अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो बच्चे तो बहुत ही शौक से खाने वाले हैं। अगर बच्चों का फास्ट है आपके घर में तो उनके लिए तो बहुत ही मज़ेदार वाली डिश है ये। तो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यार, आप लोग वीडियो तो देखते हैं बट लाइक नहीं करते। और अच्छे अच्छे कमेंट कर दिया करो ताकि मुझे भी बहुत खुशी मिले आपके कमेंट पढ़ के। तो देखिए कितने क्रिस्प बने मैं आपको प्लेट में निकाल करके दिखाती हूँ। कितनी क्रिस्पी बने हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो आप पकौड़ियों की जगह इसको भी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए सर्व कर लेते हैं हम इसको टेस्टी सी चटनी और दही के साथ। तो ये जो चटनी है ना, बहुत ही मज़ेदार बनी है फ्रेंड्स, बहुत ही खट्टी और तीखी चटपटी सी बनी है। तो फास्ट में तो इतना चटपटा खाना नहीं चाहिए, बट ये बच्चों के लिए है। अगर बच्चों के लिए घर में बच्चों ने फास्ट रखा है तो आप उनके लिए बना सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं और आप भी खा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो चलिए, आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाइएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ।